पहली बात तो दीखे GST का नंबर आवरेज देड़ लाग क्रोर हो गया वो बहुत ही अच्छी बात है यह क्लियरली दिखलाता है कि जो गवर्मेंट का जो टैक्स मौपप का जो मशिनरी है वो बहुत ही एफिशेंटली काम कर रहा है मेरी ख्याल से देड़ लाग क्रोर का सालों में यह नंबर और भी मजबूत होने की पॉसिबिलेटी है क्योंकि अभी तो GST ने शुरवाट की है आगे आने वाले दिनों में GST नंबर और भी बढ़ेगा तो डेफिनेटली यह मैक्रो पिक्चर को और थोड़ा मजबूत बनाता है आजे और क्लेरली हमको लग रह काफी पॉसिटिव रहेगा क्योंकि फंडिंग कमफर्टबली GST से आएगा तो नेट नेट डेफिनेटली पॉसिटिव है मार्केट डेफिनेटली इस बात पर अभी जरूर रहेगी और आने वाले दिनों में आप भी जैसे सभी को पता है कि अभी मिटल ऑफ जैनवरी से प करने के अपकेक्षा रहेगी तो नेट नेट पॉसिटिव है अभिनाश आप तो काफी मिटल में हंटिंग करते रहते हैं मल्टी बैगर्स के लिए यह साल जो व्यू बन रहा है कि यह स्टॉक पिकर्स यह हो सकता है और हमने देखा है कई बार के इस पर बड़ी बडी डिसक स्टॉक स्मॉल कैप स्टॉक जादा चलना उनका केस बनता है जो साल लोगों का विव आ रहा है कि 2023 वो मिट्काप स्मॉल कैप और स्पेसिफिक लार्ज कैप साल सकता है आपके अपने कौन से स्टॉक्स रिसेच करके निकालें न्यू यह के लिए कि अधिए मुझे लग रह है अभी काफी अच्छे वैलेशन पर मिल रही है तो यहां पर डेफिनेटली एक निवेश का मौका बल सकता है मुझे लग रहा है कि 2023 में मदर संसु में अच्छा विकल्प हो सकता है यहां पर कस्टमर रेंज प्लस इनका जो प्रोड़क रेंज है वो बहुत ही वेल एस्ट कि 2023 और 2024 यह बहुत अच्छा रहेगा supply side pressures थोड़े से कम हो रहे है तो यहां पर हैडल बग सिमेंट उसके बाद स्री दिगविजे सिमेंट और ऑबिसली बड़े में अल्टरा टेक सिमेंट यह तो सिमेंट कंपनी में थोड़ा थोड़ा निवेश करने की गुझाश रही यह जो अच्छा रिस्क्राइब इन्वेस्टर से लिए मिल सकता है तो सिमेंट भी और अटेम पूरी तरह से किनो का अगरे तिन यहां पर मॉक्री अभी मिल रहे है तो यहां पर निवेश के मौके जरूर इन्वेस्टर सो दूनने चीए तो यह आपकी तरफ से रेक्मेंडेशन्स रहेंगी इंवेस्मेंट आइडिया से क्लिर यह अविनाश की तरफ से दूसरी तरफ युएस में स्लोडाउन तो यह किस तरफ करवट बदलेगा उंट यह एक देखने वाली बात होगी और मैं बता दू कि भाव जो हैं मेटल स्क्स के इंडिया में काफी घड़ गए अगर आप तॉप से देखें तो काफी सारे स्टॉक्स में अन्वाइनिंग हो चुकी है किया यहां पर एक मीडियम टर्म ट्रेड बन सकता है जिससाब से डॉलर इंडेक्स कर रही है अविनाश जेफरीज के रिपोर्ट पर नहीं आपका में जाना चाहूंगा मेटल स्टॉक्स में इंफाट आजे आपने सही काई कि चाहिना ने अभी अपनी एकोनोमी को रियोपन करने में काफी बड़े अनॉंस्मेंट्स कि और यह सबसे बड़ा तीम 2023 का हो सकता है क्योंकि मेटल मार्केट में काफी समय से चाहिना का इंतजार तो मेरे खाल से अगर यह प्रक्टिफाय होता है चाहिना मेटल मार्केट में एंटर करता है तो हम सभी जानते हैं कि मेटल के प्राइस में किस प्रकार की पॉजिटिविटी आ सकती है और अगर मेटल स्टॉक्स की बात करें तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे पीक लेवल से स्टॉक्स ओपरी लेवल से काफी पिटे हुए है हमको लग रहा है कि इनो स्टॉक्स लेक वेदानता उसके बाद हिंडाल को टाटा स्टील जेस्ट अबलू यह सारे स्टॉक्स में एक अच्छा पॉजिटिव इनो सेंटिमेंटल एक्शन इनेशली आपको देखने को मेल सब्सक्राइब करने पड़ेंगे अपने सही का कि मेटल सेक्टर अडरोंड है और यहां पर इक रिस्क्राइब बन सकता है थोड़े से हाई रिस्क इन्वेस्टर्स के लिए जो यह सेक्टर पर प्ले करना चाहते